राहुल गांधी जी ने अपनी एक और विफल यात्रा का समापन किया। राहुल जी ने दो यात्राएं की और वो दो यात्राएं भारत जोड़ो कांग्रेस तोड़ो, कांग्रेस छोड़ो यात्रा साबित हुई और जहां जहां से गुजरी वहां कांग्रेस बुरी तरह पराजित हुई और न्याय यात्रा ने भी कांग्रेस के साथ अन्याय ही किया। जहां जहां से वहां गुजरे कांग्रेस या तो हारी या शीर्ष नेताओं ने पार्टी छोड़ी। मैं राहुल जी और खड़गे जी से आज चार सवाल पूछ रहा हूं और उनका जवाब चाहता हूं। देश जानना चाहता है वो जवाब दें। जब अयोध्या में भगवान श्री राम की दिव्य और भव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हुई थी, तब जब संपूर्ण देश आनंद, उत्साह और भक्ति से सरोवर था, निमंत्रण उन्हें भी मिला था कि वो सनातन धर्म के सबसे बड़े पर्व में शामिल हो। उन्होंने इस कार्यक्रम में सम्मिलित होने का सम्मिलित नहीं होने का फैसला क्यों किया? निमंत्रण ठुकरा दिया। मैं ये मानता हूं कि कांग्रेस की इस ऐतिहासिक भूल के लिए उनको जवाब देना चाहिए। पश्चिम बंगाल में संदेश खाली में बहनों और बेटियों के साथ जो अमानुषिक मध्ययुगीन अत्याचार हुए, अन्याय हुए, घिनौने कृत्य हुए, बहनें सड़कों पर उतरी, लेकिन कांग्रेस की तरफ से उनके समर्थन में एक भी बयान नहीं आया। क्या ये आपकी तुष्टिकरण की नीति नहीं है? एक बात मैं पूछना चाहता हूं, देश भी जानना चाहता है। प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता, जो जनता के दिलों में बसते हैं, देश पूरा उनका परिवार है, उनके खिलाफ राहुल जी, उनकी पार्टी के नेता आपत्तिजनक बयान देते हैं। ये भारत की संस्कृति नहीं है। प्रधानमंत्री के पद पर आसीन एक ऐसे नेता जो विकसित भारत का निर्माण कर रहे हैं और सारी दुनिया जिनका सम्मान करती है, उनके खिलाफ नित्य असभ्य शब्दों का इस्तेमाल, क्या यही कांग्रेस और इंडी गठबंधन का चरित्र है? कांग्रेस के नेता लगातार पार्टी छोड़ रहे हैं और इससे तो ये अब सिद्ध हो रहा है कि कांग्रेस में अब कोई नेतृत्व नहीं बचा। कांग्रेस की सर्वोच्च नेता श्रीमती सोनिया गांधी जी ने लोकसभा का चुनाव क्यों नहीं लड़ा, जनता के बीच से चुन के जाने की हिम्मत क्यों नहीं जुटाई, इसका जवाब भी जनता चाहती है। उनको इन प्रश्नों के उत्तर देना चाहिए। धन्यवाद।